नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। इस वक्त एक बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि जैसे ही अचानक 231 दिन बाद अब ParamBir Singh जो है सामने आ गए हैं अचानक से, और सामने आने के साथ साथ ही वो जांच में शामिल होते हुए नजर आए हैं, लेकिन उनके आने के संग संग ही अब उनके सस्पेंशन को लेकर अटकलें तेज होती हुई नजर आ रही है और उनके सस्पेंशन को लेकर अब डिस्कशन किया जा रहा है कि इनको किस तरीके से जो है, किस ग्राउंड पर, कौन से बेसिस पर इनका सस्पेंशन किया जा सकता है। साथ ही साथ आपको बता दें कि जो पूर्व आप कह सकते हैं पुलिस कमिश्नर जो है रह चुके हैं, साथ ही साथ इस वक्त जो वो डीजी भी है होमगार्ड के, तो ऐसे में उनके सस्पेंशन को लेकर अब डिस्कशन हो रहा है, वो भी शहादे गेस्ट हाउस में, जहां पर कई सारे मंत्री और साथ ही साथ हायर ऑफिशियल्स जो है पहुंच चुके हैं और कई जो ग्राउंड्स है उस बेसिस पर उनके सस्पेंशन को जो है आगे बढ़ाने की बात कही जा रही है। उनके सस्पेंशन के जो मुद्दा है उसको रखा गया है। सबसे पहला जो सस्पेंशन को लेकर उन्होंने ग्राउंड जो रखा है, जिस बेसिस पे सस्पेंशन की मांग हो रही है, पहला ग्राउंड यह है कि वो अट्ठासी डेज से जो है सर्विस में अपने नहीं आए हैं। टोटल अट्ठासी दिन जो है वहां से अपने सर्विसेज को उन्होंने नहीं फॉलो किया है, नहीं वो काम पर नहीं आए हैं। और साथ ही साथ जो दूसरा इस वक्त जो ग्राउंड निकलकर सामने आ रहा है, जिस बेसिस पे सस्पेंशन होने की बात चल रही है, इसको लेकर जो चर्चा चल रही है वो ये है कि जो ऑल इंडियन सिविल सर्विस है उनके कुछ नियम होते हैं जिनका उल्लंघन जो है साफ तौर पर जो ParamBir Singh है उन्होंने किया है और इसको देखते हुए भी उनका सस्पेंशन होना चाहिए, इसलिए इस बात को लेकर चर्चा हो रही है। और जो तीसरी जो एक और अहम इस पूरे मामले में जो कड़ी निकलकर सामने आई है वो ये आई है कि ParamBir Singh के खिलाफ जो है पांच क्रिमिनल केस रजिस्टर है। तो एक ऐसा व्यक्ति जो पूर्व जो है कमिश्नर, पुलिस कमिश्नर रह चुका है और साथ ही साथ एक बार होमगार्ड का वो डीजी है, उसके खिलाफ पांच क्रिमिनल केसेस निकलकर सामने आए हैं। जो भी जो इस पर एक तरह से आरोप लग रहा है कि पांच क्रिमिनल केस है, तो इस बेसिस पर भी उनके जो आप कह सकते हैं सस्पेंशन के ऑर्डर जो है पास हो सकते हैं और इसको लेकर इस वक्त चर्चा तेज होती हुई नजर आ रही है। साथ ही साथ आपको बता दें कि एक और जो ग्राउंड दिया गया है जिस बेसिस पर इनके सस्पेंशन की बात कही जा रही है, जो चौथा पॉइंट जो सामने रखा जा रहा है वो ये रखा जा रहा है कि जो Mumbai की जो अथॉरिटी है, जो इनके हायर ऑफिशियल्स हैं, उन्हों इन्होंने आने Mumbai आने से पहले जो है जानकारी नहीं दी। कुछ रूल्स रेगुलेशंस होते हैं, कुछ सारी चीज़ें होती हैं, अगर आप कहीं पे इतनों दिनों से गायब है तो आपके जो हायर अथॉरिटीज़ होते हैं उन्हें आपको जवाब देना पड़ता है, क्योंकि आप जवाबदेही हैं उनके लिए। ऐसे में उन्होंने किसी को कुछ बताया नहीं, वो Mumbai में लैंड करते हैं और सीधा जांच में शामिल हो जाते हैं। ये भी जो ऑल इंडियन सिविल सर्विसेज के कोड एंड कंडक्ट्स है इसके अंदर नहीं आते और इसी बेसिस पे जो है इस वक्त इनके सस्पेंशन की जो आप कह सकते हैं कि मांग कर रही है, इसको लेकर बात चल रहा है। आपको बता दें कि इस पूरे मुद्दे को लेकर एक जो इंटरनल इंक्वायरी भी बैठाई गई थी, जो इंक्वायरी इस वक्त जो है पूरी हो चुकी है। साथ ही साथ आपको बता दें कि ParamBir Singh ने Maharashtra सरकार द्वारा भेजे गए कई मैसेजेस, कई पत्रों के जवाब भी नहीं दिए। उनके हायर जो अथॉरिटीज थे उन्होंने एक के बाद एक उन्हें कई पत्र जो है जारी किए थे जिसपे उन्हें जवाब मांगा जा रहा था कि आखिर ParamBir Singh कहाँ है, अपनी ड्यूटी पर क्यों नहीं आ रहे, इसको लेकर एक वाजिब कारण उनसे मांगा जा रहा था, लेकिन इसके बावजूद जो है ParamBir Singh की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया था, जिसके बाद Maharashtra सरकार में कई सारे डेवलपमेंट्स हुए थे और इसी को देखते हुए Maharashtra सरकार की तरफ से उनका जो जो पैसे थे, जो उनकी जो मंथली सैलरी है उसे भी रोक दिया गया था। आपको बता दें कि शादी गेस्ट हाउस में इस वक्त कई सारे मंत्री और साथ ही साथ जो ऑल इंडियन सिविल सर्विस के वरिष्ठ अधिकारी हैं उन, उनका जो है इस वक्त इसको पूरे मुद्दे पर लेकर जो है चर्चा की जा रही है कि ParamBir Singh के ये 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 सारे मुद्दे हैं और इस बेसिस पर जो है उनका सस्पेंशन होना चाहिए, क्योंकि उन पर ऑलरेडी जो है पांच क्रिमिनल केसेस चल रहे हैं और जब तक इस पूरे मामले में वो निर्दोष निकलकर सामने नहीं आ जाते हैं तब तक उन्हें जो होमगार्ड के डीजी है, साथ ही साथ ये पूर्व पुलिस कमिश्नर रह चुके हैं, तो ऐसे में इनको ये होमगार्ड के जो डीजी के पद से भी उन्हें हटाना चाहिए, इनका सस्पेंशन होना चाहिए। आपको बता दें कि ParamBir Singh के सस्पेंशन को लेकर इस वक्त जो है डिस्कशन जारी है और इससे पहले आपको बता दें कि इतना जो ये वक्त है जो आपको मैंने बताया कि ये 231 डेज से गायब है, 231 दिनों से गायब है, लेकिन 88 डेज से ये वर्क पे नहीं आया। तो आप सोचेंगे कि आखिर ये कैसे हो सकता है, कोई व्यक्ति जब इतने दिनों से गायब है तो वर्किंग डेज सिर्फ 88 कैसे हो सकता है। तो मैं आपको इसको लेकर क्लियर कर दूं, इसको मैं क्लैरिफाई आपको कर दूं कि दरअसल ये 231 डेज से ये गायब है, लेकिन जो गायब होने के पीछे इन्होंने पहला अपना जो कारण बताया था, उन्होंने हायर ऑफिशियल्स को ये बताया था कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, इसको लेकर उन्होंने रेस्ट ले लिया कुछ दिन। उसके बाद उन्होंने कहा था कि मेरी सर्जरी होने वाली है, इसको लेकर उन्होंने लीव के लिए अप्लाई किया था, जिसके बाद हायर अथॉरिटीज की तरफ से उन्हें जो लीव है वो ग्रांट कर दी गई थी। और इसके बाद आपको बता दें कि फिर उन्होंने बैक पेन की शिकायत करते हुए लीव को बढ़ाने की मांग की थी, जिस लीव को बढ़ाकर हायर अथॉरिटीज ने 29 अगस्त तक कर दिया था और अगस्त के महीने में, अगस्त के एंड में ही जो है ये टेन्योर जो है ये उनके लीव का ये खत्म हो जाता है। जिसके बाद आप देख सकते हैं कि अगस्त के बाद सितंबर, अक्टूबर, नवंबर जो है अभी चल रहा है, ऐसे में इनका कोई अता पता नहीं था। जिसके बाद इनको एक के बाद एक लेटर्स भेजे गए, एक के बाद एक मैसेजेस भेजे गए। इनके जो Mumbai के दो ठिकाने हैं वहां पर इनको जो अलग अलग पत्र जारी किया गया। साथ ही साथ इनके चंडीगढ़ का भी एक आप कह सकते हैं कि एक जो उनके पास ऑफिशियल एक डॉक्यूमेंट में एक एड्रेस दिया था, वहां पर भी एक के बाद एक पत्र भेजा गया, लेकिन इन पत्रों का जवाब नहीं आया। जिसके बाद इनकी जो सैलरी है उसे रोक दिया गया। जिसके बाद जो है आपको बता दें कि Maharashtra सरकार सख्त होती हुई नजर आई और इस वक्त अचानक से जिस तरीके से ParamBir Singh अब सामने आ चुके हैं, जहां पर वो ये कहते हुए नजर आ रहे थे, उनके वकील कहते हुए नजर आ रहे थे कि उन्हें Mumbai Police से ही जान का खतरा है और वो तभी बाहर आएंगे जब उन्हें सांस लेने की आजादी मिलेगी। जिसके बाद कोर्ट ने उन्हें फटकार भी लगाई थी और कहा था वो भारत में तब पाँव रखेंगे जब वो ये कह रहे हैं कि उन्हें प्रोटेक्शन दिया जाएगा, क्या उन्हें न्यायपालिका पर भरोसा नहीं है, खासकर तब जब वो खुद जो एक्स कमिश्नर ऑफ पुलिस रह चुके हैं। तो ऐसे में वो जो है सामने आए और आते ही इसके बारे में उन्होंने किसी भी हायर ऑफिशियल या अथॉरिटी को जानकारी नहीं दी, वो सीधा जांच में जो है शामिल होने चले गए। आपको बता दें कि उस वक्त भी कोर्ट ने उन्हें राहत दिया था और कहा था कि उन्हें जो है गिरफ्तारी उनकी नहीं होगी, लेकिन जो जिस तरीके से खबरें सामने आई थी गिरफ्तारी नहीं की जाएगी, लेकिन उन्हें सारे जांच में जो है योगदान करना पड़ेगा, जांच में उन्हें शामिल होना पड़ेगा और इसी को लेकर जो है मंजूरी मिली थी कि वो जांच में शामिल होंगे। साथ ही साथ कोर्ट ने एक अल्टीमेटम दिया था उन्हें, कोर्ट ने तीस दिन का जो है वक्त दिया था और कहा था कि अगर तीस दिन के अंदर वो पेश नहीं होते हैं, एक कोर्ट ने उन्हें भगोड़ा घोषित कर दिया, दूसरे की तरफ से ऐसा आया था कि अगर तीस दिन के अंदर वो सामने पेश नहीं होते हैं तो उनकी संपत्ति को भी जब्त कर लिया जाएगा। जिसके बाद आज अचानक से ParamBir Singh जो है सारे आप कह सकते हैं कि उनके पास जो भी सबूत थे उन्हें लेकर वो पेश होते हुए आज नजर आए और उनके पेश होते ही कई सारे मामले खुलते हुए नजर आए। सबसे पहले जो Anil Deshmukh का पूरा मुद्दा है वो रोशनी में फिर से आता हुआ नजर आया। Anil Deshmukh इस वक्त जेल के सलाखों के पीछे हैं, तो वही जो है इनके सस्पेंशन की अटकलें तेज होती हुई नजर आ रही है, जिसको लेकर इस वक्त जो है डिस्कशन चालू है कि आखिर ये सारे बेसिस है और ग्राउंड जो अलग अलग ग्राउंड्स दिए गए हैं कि उन्होंने जो ऑल India सिविल सर्विसेज के जो रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं उसका पालन नहीं किया है, उन्होंने Mumbai आने से पहले हायर अथॉरिटीज को इन्फॉर्म नहीं किया है, हायर अथॉरिटीज की तरफ से जितने उन्हें पत्र भेजे गए उसका उन्होंने जवाब नहीं दिया। पिछले जो है अट्ठासी एटी एट डेज से जो है वो यहाँ पर इस वक्त कह सकते हैं कि वो अपने काम पर नहीं गए। साथ ही साथ उनके ऊपर जो है पांच क्रिमिनल केसेस लगे हुए हैं और ये सारे जो है ये सारे रीजंस दिए जा रहे हैं कि इस बेसिस पर जो है उनका सस्पेंशन होना चाहिए। और इसको लेकर इस वक्त शाहजहां गेस्ट हाउस में जो है आप कह सकते हैं कि इसको लेकर मंथन किया जा रहा है, इसको लेकर चर्चा की जा रही है और थोड़े ही मतलब आप कह सकते हैं वक्त में पता चल जाएगा कि आखिर इस पर क्या सुनवाई हो रही है, इस पर क्या राय बनकर निकल कर आ रही है, क्या ParamBir Singh का सस्पेंशन किया जाएगा या फिर कुछ और कुछ नया निकल कर इस पूरे मामले में देखने को सामने मिलता है। साथ ही साथ आपको बता दें कि ये Mumbai के पूर्व पुलिस जो कमिश्नर है, पुलिस आयुक्त है ParamBir Singh, उनके द्वारा पूर्व गृह मंत्री Anil Deshmukh के ऊपर जिस तरीके से मनी लॉन्ड्रिंग का जो मामला निकलकर सामने आया था, पैसे वसूली सौ करोड़ की वसूली का जो मामला ये सामने आया था, इसको लेकर जो बर्खास्त पुलिस अधिकारी Sachin Vaze को चांदीवाल कमेटी के समक्ष पेश किया गया और इसी को लेकर चांदीवाल कमेटी ने अवैध वसूली के मामले में जांच के लिए Maharashtra सरकार के गठित ने जो है गठित किया है और इस मामले में जो है देशमुख और Sachin Vaze न्यायिक हिरासत के जेल में जो है बंद है। इस वक्त जो है Anil Deshmukh भी बंद है, Sachin Vaze भी बंद है। अब इसको लेकर आपको बता दें कि चांदीवाल कमेटी ने ParamBir Singh के आरोपों को लेकर Sachin Vaze के बयान का दोबारा से जो है कूट परीक्षण किया है, वापस से जो है क्रॉस चेकिंग की जा रही है ताकि इस पूरे मामले में कुछ निकल कर सामने आ जाए। वो ParamBir Singh के बयान के ऊपर ही इतना बड़ा एक एक्शन लिया गया था। अब ऐसे में कमेटी ने ParamBir Singh के वकील से पूछा कि वो Mumbai के पूर्व पुलिस कमिश्नर कहाँ है, वो क्यों इस वक्त जो है सामने नहीं निकल कर आ रहे हैं और आए भी तो एक जांच में वो शामिल होते हुए नजर आए। तो आपको बता दें कि चांदीवाल कमेटी ने ParamBir Singh के वकील को निर्देश दिया है कि वो उन्हें पेश होने का निर्देश उन्होंने दे दिया है कि जितना जल्द हो सके ParamBir Singh को हमारे सामने पेश होना होगा, अन्यथा उनके खिलाफ जारी जमानत वारंट जो है उस पर कार्रवाई होगी। और मतलब अब भी जो है अस्तित्व में है। उन्होंने कहा था कोर्ट की तरफ से उन्हें राहत भी मिली हुई थी कि उन्हें गिरफ्तारी नहीं होगी, लेकिन उन्हें जांच का जो है पार्ट बनना पड़ेगा। जितनी भी उनसे जांच की जाएगी, जहां जहां उन्हें बुलाया जाएगा वहां पर उन्हें जाना पड़ेगा, उसका एक पार्ट बनना पड़ना उनका उसका जो एक पार्ट बनना पड़ेगा। तो ऐसे में अब आपको बता दें कि चांदीवाल कमेटी ने कहा है कि जारी जमानत वारंट पर उनकी कार्रवाई हो सकती है अगर ParamBir Singh जो है उनके सामने पेश नहीं हुए। तो आप देख सकते हैं कि ParamBir Singh के आते ही जो है कई सारी मुश्किलें उनके लिए बढ़ती हुई नजर आ रही है। एक के बाद एक पहले जांच कमेटी, फिर इस तरीके से अब चांदीवाल कमेटी की तरफ से अब ये सामने आया, अब उनके सस्पेंशन का मामला सामने आ रहा है। यानी एक साथ जो है ParamBir Singh के ऊपर एक के बाद एक का इस तरीके से जो आप कह सकते हैं परेशानियों का पहाड़ टूटता हुआ नजर आ रहा है। और इतने दिनों से कुछ तकरीबन 231 दिनों से वो गायब थे और अचानक से उनका आना जो है एक बड़े झटके की तरह देखने के लिए मिला। किसी को पता नहीं था कि अचानक से ParamBir Singh इस तरीके से सामने आते हुए नजर आएंगे, जो इतने दिन से छुपे हुए थे इनको लेकर कि ParamBir Singh इतने दिनों से सामने नहीं आ रहे थे। कई बार जो है निशाना साधा गया, कई सारी चीजें कही गई इनको लेकर, कई सारे आरोप जो है अलग अलग पार्टियों पर बढ़े गए कि जो इस तरीके से ParamBir Singh जो है वो आरोप लगाकर कहीं लुप्त हो गए हैं, कहीं गायब हो गए हैं। अब ऐसे में आपको बता दें कि ParamBir Singh को लेकर ये जो उनके वकील ने कहा था ParamBir Singh को ज्यादा इस बारे में जानकारी नहीं है। Anil Deshmukh के ऊपर भी जो उन्होंने एलिगेशन लगाए थे, जो आरोप लगाए थे उन्होंने, वो भी उनके जूनियर्स उनको सुनने के लिए मिला था, जिसको कंफर्म करने के लिए जो सुनते ही उन्हें भी शौक लगा था। जिसके बाद उन्होंने एक चिट्ठी जो uddhav thackeray को लिखी थी जिसमें उन्होंने सारी चीजों को मेंशन किया था, लेकिन उस चिट्ठी से ही सारे कच्चे चिट्ठे खोल गए। आपको बता दें कि एक बिल्डर ने भी जो है ParamBir Singh साथ ही और पांच पुलिसकर्मी और दो लोगों के ऊपर पूरे मामले को लेकर आरोप लगाया था कि उन्होंने रेस्टोरेंट और बार को लेकर उन्हें डराया धमकाया और साथ ही बारह लाख रुपए की वसूली का मामला उस वक्त देखने के लिए सामने आया था। तो ऐसे में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से एक के बाद एक गुत्थियां जो है इस वक्त सुलझती हुई नजर आ रही है। और Anil Deshmukh को लेकर भी कई सारी बातें अब निकल कर सामने आने वाली है, क्योंकि अब ParamBir Singh वापस आ गए हैं, जिनके एक बयान को, जिनके एक चिट्ठी को लेकर इतना हंगामा हुआ, अब वही ParamBir Singh सामने आ गए हैं। अब ये देखना पड़ेगा कि ParamBir Singh के आने की वजह से इस पूरे जो ये पूरा सौ करोड़ की वसूली का मामला है, इसमें क्या कुछ बदलाव देखने के लिए मिलता है, क्या कुछ चेंजेस इसमें देखने के लिए मिलते हैं और ऐसे में अब इस पर क्या कुछ नया देखने के लिए मिलता है। साथ ही साथ इस वक्त उनके सस्पेंशन को लेकर चर्चा जोरों शोरों से चल रही है। सस्पेंशन को लेकर अभी इस वक्त अटकलें काफी तेज चल रही है। तो ऐसे में अब उनको सस्पेंशन को लेकर क्या फैसला निकलकर सामने आता है ये भी वक्त के साथ साफ हो जाएगा। तब तक के लिए इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।